फ्रेंड्स आपकी काफ़ी कमेंट आते थे प्लीज़ Fridge बना के दिखाइए। तो दोस्तों वैसे तो ऑलरेडी काफ़ी वीडियो पड़े हैं Fridge के ऊपर, लेकिन दोस्तों उस वीडियो में इतना लो टेम्परेचर दिखाते थे जितना आपके घर के जो Fridge होती है वो भी नहीं दिखा पाएगी। तो आज पहले इस वीडियो में ये देखें किस तरह से Fridge बनाई जाती है, उसके बाद ये देखें फ्रेंड्स आप कितने हद तक इससे वर्क ले सकते हो, कितना काम इससे ले सकते हो। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं किससे बनेगी ये।
Samar experiment.
मेरी प्यारी प्यारी दो अखियां तड़पाएं तो सारी रतियां, लगता है फ्रेंड्स की आंखों में लाल मिर्च डाल दी है। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Samar, Samar experiment YouTube channel में आपका स्वागत है। तो यहाँ पर मैं thermocol ले लिया है और आपको अपने हिसाब से बनाना, फिलहाल मैं आपको डायमेंशन दिखा देता हूँ। और ये मैंने एक गिलास ले लिया है जो कि गिलास का ही है बना हुआ, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर मैं टेन बाई टेन सेंटीमीटर का एक मार्किंग कर रहा हूँ। आप जो भी जिस पर्पस आप इसे बनाएं उस पर्पस आप अपने डायमेंशन ले सकते हो। मैं किसी और का हूँ फिलहाल, मतलब सॉरी, मतलब फिलहाल यहाँ पर मैं एक यहाँ पर thermocol ले लिया है और यहाँ पर मैं कट के हिसाब से यहाँ पर जितना भी आप देख सकते हो टेन बाई ट्वेंटी सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर में दस एम एम होते हैं, यानी कि सौ बाई दो सौ एम एम का मैंने ले लिया है। और डायमेंशन फ्रेंड्स मैंने आपसे फिर कह रहा हूँ कि डायमेंशन आप फिलहाल अपने हिसाब से रखें जिस पर्पस आप इसे बनानी है। और पहले वीडियो कंप्लीट देखते प्लीज़, आपको काफ़ी नॉलेज और काफ़ी इंजॉय आने वाला है वीडियो में। तो यहाँ पर मैंने फिलहाल फेविकॉल से चिपका लिया है, वो हाथी वाला गोंद आता है ना, हाँ वो वाला मैंने चिपका लिया है इस तरीके से। और आपको ये सबसे बेस्ट फ्रेंड्स, आप इस पर सॉल्यूशन मत लगाइएगा वरना ये थोड़ा सा मेल्ट हो जाएगी और आपकी जो thermocol है वो ख़राब हो जाएगी। तो यहाँ देख सकते हो फ्रेंड्स लगभग हमारा बॉक्स कंप्लीट हो चुका है। और बताइए क्या हाल चाल है आपके, सब बढ़िया मस्त। चलिए अपने टॉपिक पर चलते हैं। तो यहाँ पर हमारी सस्ती सॉलिड और टिकाऊ बॉडी तैयार हो गई Fridge की। तो लेकिन फ्रेंड्स इसे और मजबूत करने के लिए अभी हम यहाँ पर mdf board का use करने वाले हैं। मैंने आपको थंबनेल में दिखा दिया था कि हम mdf board का ही यूज़ करेंगे। तो फिलहाल आप देख सकते हो इसे मैं पूरी बॉडी को कवर करने वाला हूँ mdf board से। अगर आपके पास mdf board ना हो तो आप पीवीसी प्लास्टिक का पाइप होगा, उसको थोड़ा सा गैस पे हीट करके आप उसकी शीट बनाकर उस तरीके से कर सकते हो। तो चलिए पहले मैं इसके थोड़ा सा डायरेक्ट बना के दिखाता हूँ, काफ़ी वीडियो लंबी हो जाएगी। तो देख सकते हो फ्रेंड इसकी बॉडी बन चुकी है अच्छी तरीके से। अब इसके अंदर हीट अंदर नहीं जा सकती, नहीं हीट आ सकती इसके अंदर, क्योंकि हमें Fridge का यही फ़र्क होता है। तो देख सकते हो यहाँ पर मैं इसको सीधा बिल्कुल इसके अंदर फिक्स करूंगा, जो कि इसके हिसाब से ही बनाया गया है। आपको ये याद रखना है फ्रेंड्स कि अच्छी तरह से बिल्कुल फिक्स हो जाए, कहीं से भी लूज ना हो, एयर टाइट होना चाहिए, हवा नहीं निकलनी चाहिए। तो चलिए मैं आपको थोड़ा सा राउंड करके दिखा देता हूँ। आप देख सकते हो इसकी बॉडी काफ़ी अच्छी फिटिंग के साथ बनी है। आपको इसी तरीके से कोशिश करनी है, चाहे थोड़ा लेट हो जाए बेशक, लेकिन बनानी अच्छी तरीके से ही। तो देख सकते हो यहाँ पर बहुत अच्छी इसकी फिटिंग आई है और ऐसे ही आपको इसकी बॉडी तैयार करनी है, तभी अच्छे से वर्क कर पाएगी ये। तो चलिए आगे नेक्स्ट प्रोसेस पर चलते हैं। मैंने आपको अच्छी तरह से दिखा दिया है। चलिए कुछ कंपोनेंट्स पाते हैं जिसके बिना ये अधूरा है जो हम Fridge बना रहे हैं। नंबर एक चाहिए फ्रेंड्स Peltier module, जो कि 12 वोल्ट 6 एम्पियर का है। इससे ऊपर एम्पियर का भी आता है जो कि 15 एम्पियर का होता है। जितना ज़्यादा एम्पियर का होगा उतने ज़्यादा वो कूलिंग करेगा, उतने ज़्यादा पावर वो कंज्यूम करेगा। यहाँ पर दो हीट सिंक ले लिए है, एक फ़ैन ले लिया है forty by forty M M का, एक फ़ैन आपको और लेना है जो कि है eighty by eighty M M का। ये आपको दोनों, ये तीनों चारों चीज़ आपको ईजिली मिल जाएगी। Peltier module आपको डेढ़ सौ रुपये का, एक सौ साठ रुपये अप्रॉक्स मिल जाएगा। ये फैन आपको चालीस चालीस रुपये का मिल जाएगा फ्रेंड, और हीट सिंक आपको फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ की मिल जाएगी। फ्रेंड्स जिस साइड Peltier module पर नंबर लिखे होते हैं जैसे बारह सात जीरो छः, तो इसका मतलब बारह वोल्ट है, छः एम्पेयर है।
तो फ्रेंड्स वहाँ पर कूलिंग एरिया होता है जहाँ पर नंबर लिखा होता है, उसके बैक साइड हीट एरिया होता है। जो हीट एरिया होता है फ्रेंड्स, अगर आप उसे अच्छी तरह से ठंडा रखोगे तो और अच्छे से कूलिंग प्रोवाइड कर पाएगा। तो जैसा आप देख रहे हो फिलहाल मैं यहाँ पर स्क्रू ड्राइवर से हीट सिंक कंपाउंड लगा रहा हूँ Peltier module के ऊपर। लेकिन फ्रेंड्स जो मज़ा उंगली से लगाने में वो मज़ा बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, क्योंकि वो कहते हैं ना कि घी उंगली टेढ़ा करके ही निकलता है, अगर सीधी उंगली से ना निकले। लेकिन फिर फ्रेंड्स सीधी से भी निकल जाता है, पर थोड़ा कम में घी निकलता है। लेकिन हमें ज़्यादा खाने की आदत है तो हम उंगली टेढ़ी करके ही निकालते हैं, क्योंकि उससे घी ज़्यादा निकलता है और हम ज़्यादा घी खा कर मोटे हो जाएंगे। तो देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने घी लगा दिया, सॉरी जो हीट सिंक कंपाउंड है वो लगा दिया है। अब दोनों हीट सिंक को आपको अच्छे से टाइट कर लेना है फ्रेंड्स, बिल्कुल भी लूज ना हो, वरना कोई फायदा इसका नहीं होगा जब तक सर्विस पूरी नहीं मिलेगी। तो आप देख सकते हो फिलहाल यहाँ पर मैंने फोर्टी फोर्टी एम एम का जो फैन है उसे मैं लगा रहा हूँ। यहाँ से फ्रेंड्स कूलिंग के लिए मैं ले रहा हूँ उसको। इसके बैक साइड में 80 बाई 80 एम एम का लगाऊंगा, क्योंकि फ्रेंड्स काफ़ी हीट हो जाता है ये, और इसे हीट को यानी जल्दी हीट ना हो, ज़्यादा हीट ना हो, उसके लिए मैं बड़ा फ़ैन यूज़ कर रहा हूँ। अगर आप हो सके तो फ्रेंड्स प्लीज़ हीट सिंक थोड़ी बड़ी यूज़ कीजिएगा। फिलहाल मेरे पास हीट सिंक नहीं है, लॉकडाउन चल रहा है, एक सीपीयू की बड़े वाली हीट सिंक आती है, आप उसे यूज़ कीजिएगा। तो देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं फिलहाल इसे लगाने वाला हूँ। तो ऊपर मैंने एक अलग से पीस कट कर लिया था mdf board का पहले ही। यहाँ पर मैं इसे गोल कट करके यानी इसे राउंड में कट करके यहाँ पर इसे फैन को यूज़ करने वाला हूँ। तो देख सकते हो बहुत अच्छी तरह से राउंड मैंने कट किया है। तारीफ़ काबिल तारीफ़ या काबिल तारीफ़ काबिल जो भी है, मतलब आप कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स इससे अच्छे तरीके से यहाँ पर मैं होल्ड करके यहाँ पर अच्छे तरीके से फैन को लगा दूंगा। फ्रेंड्स अत्यंत दुख के साथ मुझे कहना पड़ रहा है, फिलहाल मेरे पास सीपीयू फैन की हीट सिंक नहीं है, जिसके अंदर पहले से एक ऑप्शन होता है, जो हम फैन यहाँ लगा रहे हैं 80 बाई 80 एम एम का, उसके अंदर ऑप्शन होता है, इसके अंदर ये लग जाता है। तो यहाँ पर मैं लगा रहा हूँ फिलहाल mdf board के अंदर। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर मैं ऐसा कट कर दूंगा और यहाँ पर पहले मार्किंग कर लेता हूँ, ये कौन बदतमीज आदमी है जिसका सर चमक रहा है भाई। तो देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं ऐसा कट कर लेता हूँ, फिर आ गया। तो यहाँ पर मैं कट करने से फ्रेंड्स ये बेनिफिट होगा, जो मेरी thermocol है उसको मैं हटा दूंगा और यहाँ पर सीपीयू फैन बिल्कुल फिक्स हो जाएगा। देखिए तो ये खुशखबरी की बात है। अब हमें फ्रेंड्स कूलिंग सिस्टम भी इसके अंदर इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करना बहुत ईजी है, आप वीडियो बने रहिए। तो देख सकते हो अभी फिलहाल thermocol के ऊपर है ये, तो हमें thermocol का पीस यहाँ से भी कट करना है। आप mdf board तो कट कर लोगे फ्रेंड्स, लेकिन आपसे thermocol कट नहीं होने वाली, हंड्रेड परसेंट गारंटी है। मजाक कर रहा था यार, आप mdf board नहीं कटेगा, thermocol काट लोगे। तो यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड्स पीछे मैंने निकाल लिया इस तरीके से, और अभी फिलहाल आपको mdf board भी कट करना है। तो यहाँ पर मैं पहले मार्किंग कर लेता हूँ, पहले आपको thermocol कट करनी है, उसके बाद आपको mdf board कट करना है। तो देख सकते हो यहाँ पर हमें हीट सिंक दोनों निकाल लिया मैंने साइड में। अब इन दोनों का फ्रेंड्स अलग ही वर्क है, मतलब ये अपनी मस्ती में मस्त रहेंगे। तो इन दोनों का अलग अलग काम है, तो मैं आपको बताऊंगा किस तरह से काम में लेते हैं। तो ये मैं लगा दूंगा। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स फिलहाल ये अंदर जब जाएगा तो हवा यानी कि ठंडा तो करेगा, लेकिन इसके अंदर से हवा कैसे निकलेगी, क्योंकि हम इसे पूरी Fridge को बंद कर देंगे। तो यहाँ पर मैं पहले होल कर देता हूँ कुछ छोटे छोटे, जिससे कि हमारे सीपीयू फैन था उसमें से हवा भी निकल जाए। तो देखिए यहाँ पर हमने होल कर दिया है, और फिलहाल यहाँ पर बारह वोल्ट डीसी से चलता है ये। तो यहाँ पर मैं एक डीसी सॉकेट यूज़ करने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स अब इसके कनेक्शन पर आते हैं। कनेक्शन बहुत ईजी है, मतलब हद से ज़्यादा ईजी है। तो अब आपको कुछ नहीं करना, मतलब सिर्फ ऐसा कहते हैं करना आपको ही है। अब मैं आपके घर पर आऊँगा नहीं वायरिंग करने, तो करना आपको ही पड़ेगा। तो फ्रेंड्स जितने भी रेड वायर हैं, यानी कि जितने भी पॉजिटिव वायर हैं, आपको एक साथ कनेक्ट कर लेना है। और जितने भी नेगेटिव वायर हैं या जितने भी माइनस के वायर हैं, जितने ब्लैक वायर हैं, आपको एक साथ कनेक्ट कर लेना है। मुझे मेरे पास बार बार कमेंट है, सर प्लीज़ माइनस बोल लीजिए, कोई कह रहा फ्रेंड्स नेगेटिव बोलो, कोई कह रहा सर ब्लैक वायर बोलो, तो मैंने तीन एक साथ बोल दिए हैं। यानी कि जितनी भी रेड, जितने भी पॉजिटिव वायर हैं अलग, और जितने नेगेटिव वायर आपको एक साथ कनेक्ट कर लेने हैं। और आप देखते फ्रेंड्स येलो वायर मैंने अलग से इसमें कनेक्ट कर लिया रेड वायर में, और जो ब्लैक वायर उसमें मैंने ब्लैक वायर अलग से कनेक्ट कर लिया है। अब इन दोनों वायर को आपको सिंपल से सॉकेट में जोड़ देना है बस। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपको बहुत बड़ी प्रॉब्लम आने वाली है। अब प्रॉब्लम क्या आएगी ये भी मैं आपको वीडियो बता रहा हूँ, बना रहिए मेरे साथ। तो यहाँ पर फिलहाल मैंने हीट सिंक लगा दिया। अगर आपके पास ये ना हो तो पीवीसी टेप होती है, आप उसका यूज़ कर सकते हो, वही बहुत अच्छे से वर्क करती है, क्योंकि काफ़ी लोगों के पास हीट सिंक नहीं होती। अब फ्रेंड्स ध्यान रखें कनेक्शन का नेगेटिव पॉजिटिव का ध्यान रखना है आपको। वैसे कुछ खराब तो नहीं होगा लेकिन वो वर्क नहीं करेगा। अब फ्रेंड्स आपको एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम ये आएगी कि इससे आप चलाओगे कैसे है। बहुत हैवी सप्लाई इसके लिए चाहिए क्योंकि एम्पेयर ज़्यादा है। वो मैं कौन सी पावर सप्लाई यूज़ कर रहा हूँ, एस एम पी यूज़ करूँगा, ट्रांसफॉर्मर यूज़ करूँगा। आप वीडियो बने रहिए, मैं आपको ए टू जेड सारी नॉलेज देता रहूँगा। तो चले फ्रेंड इसको हम चिपका लेते हैं। फिलहाल यहाँ पर मैं फेविकोल यूज़ कर रहा हूँ और आपके पास फेविकोल ना हो तो सुपर ग्लू, फेविकोल के इंस्टेंट ग्लू आप यूज़ कर सकते हो। और फ्रेंड्स आप जैसे देख सकते हो कि इसके बाद मलाई पहले मैं साफ़ करता था, जो साइड में निकल जाती है फेविकोल चिपकाने के बाद, जो कि काफ़ी अच्छी नहीं लगती। तो यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो कि हमने हीट सिंक लगाई थी उसको यहाँ पर मैं इंस्टेंट ग्लू से चिपका रहा हूँ, क्योंकि हमेशा रोकना भी है फैन को, तो मैं अच्छी तरह से चिपका दूंगा उसे। और उसके बाद फ्रेंड्स क्या होगा कि हमारी नीचे नहीं गिरने वाली। और भी एक ऑप्शन रहेगा, मैं आपको भी बता दूंगा अभी। अब यहाँ से हम कवर करना है। कवर फ्रेंड्स किस तरीके से करना है, क्योंकि ऊपर जो हमारा फैन लग रहा है वो यानी कि जो हमें हीट देगा, लेकिन हम हीट यहाँ नहीं लानी नीचे को। तो अब मैंने एक अलग से thermocol का पीस कट कर लिया है और फैन को सिर्फ यानी कि सिर्फ फैन को मैंने कवर कर दिया है। बाकी एरिया अलग ऊपर रहेगा, हमें सिर्फ फैन को ही कवर करना है। तो मैंने जल्दी से फैन को लगा इसे मैं लगा दूंगा। तो फ्रेंड्स लो होगी आपकी Fridge तैयार। अभी बस एक थोड़ा सा पॉइंट और है फ्रेंड्स, क्योंकि यहाँ पे इसका थोड़ा अंधेरा रहेगा और मैं नहीं चाहता फ्रेंड्स कि ये Fridge में कुछ कमी रह जाए। तो यहाँ मैंने एक एलईडी ली है जिसकी घर में आपके होती है। तो यहाँ पर फिलहाल मैं एक एलईडी लगा रहा हूँ। आपके पास कोई भी कलर हो अवेलेबल आप उसे लगा सकते हो। मैंने यहाँ पर ग्रीन कलर की एलईडी लगाई है और ये फ्यूज ना हो उसके लिए फ्रेंड्स मैंने वन के का रेजिस्टेंस लिया है, क्योंकि बारह वोल्ट से हमारी एलईडी ख़राब हो जाती है, फ्यूज हो जाएगी। तो हमारी एलईडी फ्यूज ना हो उसके लिए मैंने वन के का रेजिस्टेंस यूज़ किया है क्वार्टर वाट में। तो किसी भी एक लेग पर आपको लगा देना है रेजिस्टेंस, आपकी एलईडी फ्यूज नहीं होगी। तो देख सकते हो फ्रेंड्स फिलहाल मैंने नेगेटिव पर लगा दिया है रेजिस्टेंस और आपको सीधा पॉजिटिव से एक वायर कनेक्ट कर देना है, जो कि आप कोई सा वायर कनेक्ट कर सकते हो। देखिए तो आपकी एलईडी अब अच्छे से काम करेगी, फ्यूज नहीं होगी। तो ये लगाना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए फिर अपने नेक्स्ट प्रोडक्ट पर चलते हैं। इसको मैं फिलहाल बंद करता हूँ। मैंने इसे दो पार्टीशन में बांटा है, जिसका अलग सा पार्टीशन फ्रेंड्स वो मैंने बंद कर दिया है, जो चाहते हैं यानी कि हमें इसका अब वर्क नहीं चाहिए। जो नीचे का वर्क है फ्रेंड, जो कि इसका कूलिंग एरिया वो हमने सिर्फ ओपन रखा है। अब इसके डोर पर आते हैं फ्रेंड्स। डोर आपको बहुत अच्छे से कट करना है। देखिए देख, देख सकते हैं मैंने काफ़ी इसमें टाइम लगाया है। तो फ्रेंड्स उसके लिए तो एक लाइक कर दीजिए मेरे दोस्त।
और यहाँ पर फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने यहाँ पर लगाया कि बिल्कुल भी यानी कि लूज नहीं होना चाहिए, एयर टाइट होना चाहिए। एयर टाइट किस तरीके से होगा ये मैं आपको बता दूंगा। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, सिंपल सी बात है, ये mdf board से तो नहीं होगा। यहाँ पर मैंने thermocol का पीस ले लिया है और अब मैं आपको एक तरीका बताऊँ किस तरह से आपको बिल्कुल फिटिंग करनी है डोर के, इसकी जो दरवाज़ा है उसकी। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा इसे लगा लिया है, देख सकते हैं थोड़ा सा निकला भी रह जाएगा। बिल्कुल आपको फिट रखना है, लूज़ नहीं रखना फ्रेंड्स, बहुत टाइट नहीं होना। तो बिल्कुल मैंने फिट रखा यहाँ पर, थोड़ा सा हल्का सा टाइट चल जाएगा। और यहाँ पर मैं फेविकोल लगा रहा हूँ। फेविकोल लगाने के बाद आपको पहले हल्का सा इस पर बस फिट कर देना है। इस तरीके से यहाँ पर मैंने फिट कर दिया। उसके बाद फ्रेंड्स आपको छेड़ना नहीं, इसको ऊपर सीधा से mdf board लगा देना है, रख देना है। तो देख सकते हैं मैं इस पर रख रहा हूँ। इससे क्या बेनिफिट होगा फ्रेंड्स, इससे ये बेनिफिट होगा कि इसके अंदर बिल्कुल फिक्स जगह पर ये फिक्स हो जाएगा, जो कि हमने thermocol का पीस लगाया mdf board पर अच्छी तरह से चिपक जाएगा। अब आपको उसको कम से कम पंद्रह मिनट तक छोड़ देना है, क्योंकि फ्रेंड्स जो हमारा फेविकोल होता है बहुत ज़्यादा टाइम लेता है सूखने के लिए। तो सूखने के बाद पंद्रह मिनट के बाद मैं इसे थोड़ा थोड़ा निकाल रहा हूँ ईजिली, तो आप देख सकते हो बहुत अच्छी तरह से चिपक चुका है ये। अभी पूरी तरीके से नहीं सूखा, लेकिन फ्रेंड्स बहुत अच्छी तरह चिपक चुका है। अब डोर पर बहुत अच्छी तरह thermocol लग गया, बिल्कुल फिक्स बैठी जो फिटिंग हमारी। अब डोर को ओपन एंड क्लोज करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने हिंज ले लिया, आप कब्जा भी कहते हैं, तितली टाइप का लगता है। तो इसे मैं यानी कि डोर को बंद या खोलने के लिए यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ। वैसे तो फ्रेंड्स मैं इसे बना सकता था, मैं ज़्यादातर अपनी वीडियो में ज़्यादातर अपने हैंड में यानी कि बनाता हूँ, अपने हाथ से बनाता हूँ। लेकिन फिर फ्रेंड्स मेरे पास पहले पड़ा था, मैं लॉकडाउन से पहले सब परचेस कर लिया था, तो मैंने सोचा क्यों ना लगा दिया, आपका मेरा टाइम दोनों का बच जाएगा। तो देख सकते हो फ्रेंड्स बहुत अच्छी इसकी फिटिंग बैठी है और काफ़ी तरीके हैं कब्जे को लगाने के लिए। तो जिस तरीका मैंने लगाया आप इस तरीके से लगा सकते हो। तो देख सकते हो बहुत अच्छी तरह से फिटिंग बैठी है, यानी कि एयर टाइट हो चुका है। इसके अंदर से फ्रेंड्स thermocol है, तो इसके अंदर हमारे बिल्कुल भी एयर नहीं जाएगी, नहीं इसके अंदर से एयर आएगी। फ्रेंड्स अभी इसके अंदर इंपॉर्टेंट प्रोसेस और रह रहा है, वो भी मैं आपको बता दूं, उसके बिना ये वर्क नहीं करेगी। तो देख सकते हो बहुत अच्छी तरह से फिटिंग हुई है, मैं आपको दिखाता हूँ सब तरह से आपको लगे हाँ कि इसके अंदर फिटिंग अच्छी हुई है। तो फ्रेंड्स चलिए अब इसके मेन प्रोसेस पाते हैं। ये हीट सिंक मैंने लगाई, आप जानते हो जो ऊपर वाली हीट सिंक है फ्रेंड्स हीट होगी, जो कि इसमें फैन लग रहा है, और जो नीचे वाली हीट सिंक है फ्रेंड्स वो कूल हो जाएगी। तो ऊपर वाली हीट सिंक में से गर्म हवा निकलेगी, जो हीट जो कि हमारा जो फैन है वो लगा रहा है, तो नीचे वाली हीट सिंक है फ्रेंड्स वो हीट को यानी कि जो हमारी गर्म हवा है उसको अंदर ले जाएगी, इससे हमारी Fridge वर्क नहीं करेगी। तो ऊपर वाली हीट सिंक फ्रेंड्स मैं उसे बिल्कुल बंद कर रहा हूँ, जिससे कि उसके अंदर हवा हवा ना निकल के नीचे वाली हीट सिंक पर ना जाए। और जो नीचे वाली हीट सिंक है फ्रेंड्स वो Peltier module कूलिंग की साइड है, जिससे वो ठंडी रहेगी। तो यहाँ पर मैं थोड़े से होल इसके बंद तो कर दूंगा, लेकिन फ्रेंड्स सिर्फ दो होल इसके ओपन रखूंगा। तो नीचे वाली हीट सिंक को मैं थोड़ा बंद कर रहा हूँ, जिससे फ्रेंड ज़्यादा हवा ना लेकर ज़्यादा हवा अपने अंदर लेगा ये हमारा जो एग्जॉस्ट फैन है छोटा वाला, तो ये अच्छी से कूलिंग नहीं कर पाएगा। जितनी कम हवा लेगा फ्रेंड उतनी अच्छी कूलिंग करेगा। तो फिलहाल यहाँ पर मैंने दो होल सिर्फ छोड़ दिए हैं और बाकी मैंने mdf board से पीस को बंद कर दिया है। अब फ्रेंड्स हमने एक हैंडल बनाया है डोर को ओपन एंड क्लोज करने के लिए। वैसे की जरूरत तो नहीं थी, लेकिन फिर भी अगर आपकी कमेंट आते सर आपने ये नहीं लगाया सर डोर को ओपन क्लोज कैसे करोगे, मेरे भाई वैसे भी हो जाता है, लेकिन फ्रेंड भी फॉर्मेलिटी के लिए मैं लगा देता हूँ। एक मैंने हाफ मून की तरह लगाया है।
और यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत अच्छी तरह से क्लोज एंड ओपन डोर हो जाएगा। वैसे भी जाता है फ्रेंड्स, लेकिन अब और अच्छा थोड़ा लुक आ जाएगा Fridge का। तो चलिए दोस्तों अब देख लेते हैं कितनी सप्लाई हमें इसे देनी है। तो फिलहाल यहाँ पर मैं 20 एम्पियर 12 वोल्ट की S M P S power supply दे रहा हूँ इसे चलाने के लिए। तो फ्रेंड्स कम से कम आपको 10 एम्पियर का ट्रांसफार्मर तो लगाना ही पड़ेगा या S M P S power supply लगानी होगी, तब ये अच्छा वर्क करेगा। अगर आप ज़्यादा एम्पियर दोगे तो अच्छा वर्क तभी करेगा, कम एम्पियर वर्क तो करेगा लेकिन अच्छा वर्क नहीं करेगा। फ्रेंड्स हमने पहले होल कर दी थी, आप ऊपर देख सकते हो। तो इसके अंदर काफ़ी हीट एयर निकल रही है, क्योंकि Peltier module हमारा काफ़ी हीट होता है, तो उसके अंदर हीट सिंक लगी है, वो काफ़ी हीट ऊपर जनरेट हो रही है। तो लेकिन नीचे का जो एरिया फ्रेंड्स वो काफ़ी कूल हो रहा है, क्योंकि हमारे नीचे का एरिया जो है वो हीट सिंक काफ़ी हमारी कूल हो रही है। तो देख सकते हो फ्रेंड्स इसका नाइट विजन है। अब चलिए दोस्तों अब इसके कुछ फ़ायदे जान लेते हैं, कुछ नुकसान भी जान लेते हैं, कितना वर्क ये करती है जिसलिए आप ये आए हो। तो देख सकते हो इसका नाइट विजन जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है, ग्रीन कलर। तो फ्रेंड्स मेरा बहुत मन कर रहा था कुछ मीठा खा लिया जाए, फिलहाल तो बाहर कुछ नहीं मिला तो मैंने सोचा कुछ मीठा खा तो नहीं जाए, कुछ मीठा पी लिया जाए। तो फिलहाल यहाँ पर मैं रूह अफ़ज़ा पी रहा हूँ। फर्क सिर्फ इतना फ्रेंड्स आप देख सकते हो, तो आप देख कर मजे ले लीजिए और मैं पी लेता हूँ तो मैं पी के मजे ले लूँगा। फ्रेंड्स और वीडियो में दिखाते हैं कि मतलब बिल्कुल बर्फ़ ही बन गया पानी का और धुआं निकाला फिर में। ये चेक करने के लिए मैंने इसके अंदर रखा है अपने शरबत का गिलास, देखते हैं कितना ठंडा होता है। फ्रेंड्स वैसे 20 मिनट अप्रॉक्स हो चुके हैं Fridge को चलते चलते, तो काफ़ी कूलिंग इसके अंदर होगी होगी। तो हाँ फ्रेंड्स कूलिंग तो इसके अंदर हुई है, मैं चेक कर पा रहा हूँ जैसे, लेकिन इतनी कूलिंग नहीं होगी, बिल्कुल बर्फ़ ही जम जाएगा 20 से 30 मिनट बाद। सिर्फ नॉर्मल टेम्परेचर लगभग चौदह पंद्रह डिग्री टेम्परेचर। सॉरी फ्रेंड्स मैं जो थर्मामीटर वो ख़राब हो चुका है, पहले मैंने हीटर में काफ़ी यूज़ कर लिया था, वो बिल्कुल मतलब बिल्कुल ही मेल्ट हो गया, ख़राब हो गया है, तो मैं आपको चेक नहीं कर सकता टेम्परेचर। और फ्रेंड्स क्योंकि अभी लॉकडाउन फिलहाल नहीं आ पा रहा है, तो दोस्तों इतना फ़ायदा का सौदा नहीं है, ऐसा नहीं कि बिल्कुल बर्फ़ जमा देगा। जो आपके खाने पीने की चीज़ें वो ख़राब नहीं होंगी, तो लगभग चौदह पंद्रह डिग्री टेम्परेचर के अंदर रहेगा। ऐसा मत सोचेगा फ्रेंड्स बिल्कुल धुआं निकलने लगा, बिल्कुल यानी कि पानी का बर्फ बन जाएगा। सिर्फ नॉर्मल टेम्परेचर है, जिसे आपको अगर आप किसी शॉप पे उसे रखते हो तो ठीक ठाक है, ज़्यादा काम नहीं करता। इससे ज़्यादा काम लेने के फ्रेंड्स आपको बड़ा Peltier module लगाना होगा। तो फ्रेंड्स I hope ये मेरा ऑनेस्ट रिव्यू था। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और पर। तो फ्रेंड्स ज़्यादा फ़ायदा का सौदा नहीं है। Thank you so much friend, जल्दी मिलते हैं।